गुद बॉर्णिंग फ्रेंड्स वेलकम बैक तो मैं चैनल तो फ्रेंड्स आज मैं अपने गाडन का लुक दिखाऊंगी कि किस तरह से मेरा गाडन अभी दिखाई देता है क्योंकि आज मैं यहाँ पर का सारा प्लांट निकाल कर यहाँ नया सेटप तयार करूंगी तो इसलि और मैं सबको सेट जल्दी से ही करूंगी क्योंकि सुबा तो होनी पाता है बहुत धूप रहती है गर्मी बहुत ज़्यादा पड़ रही है और मेरे कटिंग्स देखिए सारे कटिंग्स अभी बहुत सारे बचे हैं और कल मैंने बहुत सारे हिबिसकस रिपोर्ट भी किये है तो यह देखिए मैंने कल रिपोर्ट किया था हिबिसकस का प्लांट और देखिए कितना खुबसूरत इसमें फ्लावर आये हैं तो आप प्लांट ऐसे ही खरीदिये जिनमें बड्स आये हूँ ताकि आपके गार्डन में प्लांट आने के बाद फ्लावरिंग हो तो हिबिसकस इसमें तीन फ्लावर आये हैं और ये अच्छा फ्लावरिंग कर रहा है और इनकी पतियां देखिए बिल्कुल ग्रीन है और ये पिंग कलर के हाईब्रेट हिबिसकस इसमें कंटिन्यू दो तीन फ्लावर होते हैं और ये अच्छा फ्लावरिंग कर भी रहा है लेकिन अभी मैं यहां पर सारे प्लांट्स अटाकर मैं यहां पर कुछ चेंज करूंगी और देखे मेरे पर्सलेन के यहां पर से मैंने कुछ पर्सलेन के प्लांट्स अटाए भी हैं क्योंकि मैं बहुत सारे प्लांट्स अभी मुझे यहां पर रखने भी हैं तो मुझे तो मेरे flowers हिबिसकस के और एक जोरा और यहाँ पर देखिए पिंटास में मेरी कितनी अच्छी flowering हुई है यह यह पिंटास का flower हमेशा ऐसे ही इतने ही खिलता है और यह white color का देखिए हिबिसकस में अच्छी flowering होती है friends और मुझे हिबिसकस के plant ज्यादा पसंद है इसलिए मैं ह विस्कुस के प्लांट जादा खरीदती हूं और देखिए यहाँ पर मेरा गाडन ऐसा दिखाई देता है तो नया लुक आप लोग को जरूर पसंद आएगा मैं यहाँ पर नया लुक चेंज करूँगी तो आज का वीडियो दिया आप लोग को अच्छा लगे तो मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब जरूर कीजेगा सेयर कीजेगा बेल आइकन को प्रेज कीजेगा ताकि मेरे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके तो फ्रेंड्स बहुत जल्द मिलते हैं नए सेट अप के साथ मेरे गार्डन का और नया वाला लुक आप लोगों को जलुद पसंद आएगा तो बाई बाई फ्रेंड्स